हेलो मित्रों, नमस्कार, मैं सुनील कुमार। स्वागत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल अभिप्रेरणा ई-क्लासेज में। आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। नया वर्ष आप सभी के लिए मंगलमय हो और आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो। 2022 आपके लिए अपार खुशियाँ लेकर आए। तो आप सभी को पता है कि आज जो पदों का वर्गीकरण भी हो चुका है, नए साल की शुरुआत के साथ आपको यह भी तोहफा मिल चुका है, पदों का वर्गीकरण भी हो चुका है। काफ़ी दिनों से जो असमंजस था वो भी आज क्लियर हो चुका है कि किस विषय के कितने पद है। इस विषय की अपन बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे पदों के वर्गीकरण की अगर अपन बात करें तो इसमें देखिए अंग्रेजी के जो पद है, अंग्रेजी के जो पद है वो हाँ अंग्रेजी के देखिए पद आपके सामने है। यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ तीस अपन ने जो इससे पहले जो कट ऑफ की बात की थी उसमें भी लगभग हमने चार से साढ़े चार हज़ार के लगभग पद अपन ने माने थे और फिलहाल जो पद है विभाग के द्वारा वो भी लगभग साढ़े चार हज़ार के लगभग कर दिए, यानी चार हज़ार तीन सौ तीस पद। यहाँ पे देखिए जो हिंदी है उसके पद है लगभग दो हज़ार अपन ने माने थे तो वो भी पद है यहाँ पे लगभग दो हज़ार उन्नीस सौ तीस। और संस्कृत के जो पद है वो है नौ सौ छिहत्तर पद। उर्दू के जो पद है आपके सामने तीन सौ नौ पद। और पंजाबी जो भाषा है उसके पद है एक सौ पचहत्तर। और जो सिंधी भाषा है उनके लिए काफ़ी कम पद है यहाँ पे, तो दस पद है उसके लिए। और सामाजिक विज्ञान के लिए दो हज़ार पाँच सौ यानी ढाई हज़ार पद। और साइंस मैथ वालों के लिए यहाँ पे लगभग पद है तीन हज़ार एक सौ पिछहत्तर पद। तो ये पदों का जो वर्गीकरण हो चुका है और इस पदों का जो वर्गीकरण हो चुका है उसके अनुसार हम संभावित जो कट ऑफ है उसकी अपन बात करते हैं। साथ में यानी हम फॉर्म की जो डेट है वो भी दस तारीख से लेकर दस जनवरी से लेकर दस फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण जो वीडियो बनाने का जो उद्देश्य है वो ये है कि हम फॉर्म भरते समय मुख्यतः जो सावधानी रखें वो हम क्या रखें। देखिए अपन जो फॉर्म भरते हैं तो उसमें क्या होता है कि जब हम हमारी जो चॉइस होती है अपन डिस्ट्रिक्ट की, हम जो भी ज़िले चॉइस करते हैं उसमें हमें जो सबसे ज़्यादा ध्यान रखने की बात वो ये है कि हम जो सभी जो ज़िले हैं उनकी एक लिस्ट बना ले क्रम वाइज कि हमें सबसे पहले कौन से ज़िले को प्राथमिकता देनी है। उसके अनुसार कई बार क्या होता है कि हम लगभग पाँच से दस ज़िलों पर तो ध्यान देते हैं, लेकिन उसके बाद के जो ज़िले हैं उस पर हम ध्यान नहीं देते हैं। जैसे हम पिछली जो कट ऑफ है, पिछली बार जो 2018 वाली रीट हुई थी, कई हमारे साथ के जो साथी हैं उन्होंने इस प्रकार की जो मिस्टेक कर दी थी, जिसके कारण से क्या हुआ कि उनका जब रीसफल जब रिजल्ट आता है तो वैसी स्थिति में क्या होता है कि हम जैसे मान लीजिए किसी स्टूडेंट का बाड़मेर में नंबर आ गया फर्स्ट काउंसलिंग में, तो उसके बाद भी मान लीजिए जब रीसफल आती है तो वैसी स्थिति में हमारी कोशिश ये रहती है कि हमारा जो मूल स्थान है उसके जो सीक्वेंस वाइज है वो हमारे अगर ज़िले चॉइस में रहते हैं तो अच्छी बात है। अगर ऐसा अगर नहीं करते हैं तो वैसी स्थिति में क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई पास में होने के बावजूद भी अगर उसका जो ज़िला है उसका क्रम अगर गलत रहता है तो वैसी स्थिति में उसके सामने एक समस्या खड़ी हो जाती है और पहले जिस स्थान पर वह है उससे भी हो सकता है वह रिसफल में उससे दूर चला जाए। तो यहाँ पे ये सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखने वाली बात है कि हम जो भी ज़िले हैं उसको क्रम वाइज हम उनको सीक्वेंस वाइज उनको फिल करें। तो ये मेरे वीडियो बनाने का जो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य था। तो यहाँ पे जो सामाजिक की इसके अलावा मैं बात करूँ तो सामाजिक के जो पद है लगभग ढाई हज़ार पद है और जो हिंदी है तो यहाँ पे कट ऑफ की जो सबसे मुख्यतम मैं जो मूल बात करूँ उसके बाद में सभी जो पद है उनकी मैं अलग से बात करूँगा यहाँ पे। तो लगभग साढ़े चार हज़ार के लगभग पद हो जाते हैं एस एस वालों और हिंदी वालों के लिए। तो शुरुआती समय में अपन देख सकते हैं, हो सकता है कि फर्स्ट जो कट ऑफ आई उसमें थोड़ी सी कट ऑफ हाई रहे, लेकिन जब सेकंड बार अगर उसकी जो कट ऑफ आती है, ठीक है, दोबारा तो वैसी स्थिति में थोड़ी कट ऑफ फिर डाउन होने की संभावना रहती है। तो चलिए अपन ज़्यादा समय को व्यतीत न करते हुए यहाँ पे जो पदों का जो वर्गीकरण है उसके अनुसार हम कट ऑफ की बात करते हैं। इससे पहले भी वाला जो वीडियो है उसमें भी मैंने कट ऑफ की बात की थी। अब यहाँ पे फिर से अपन इसकी कट ऑफ की बात करते हैं। यहाँ पे देखिए एक मिनट, यहाँ पे जो पहले मैंने जो वर्गीकरण की बात की थी इसमें देखिए दोबारा से बात करते हैं। जो एल वन के जो पद है, एल वन के जो पद है उसमें अपन ने जो से पहले अपन ने इसमें आ, माना था अपन ने जैसे लगभग जनरल की कट ऑफ जो थी एक सौ उन्नीस के लगभग। अब अपन इसकी जो कट ऑफ मानते हैं वो एक सौ उन्नीस से लेकर अपन एक सौ इक्कीस के लगभग इसकी कट ऑफ मानते हैं, ठीक है।
ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ़ है, पहले अपन ने मानी थी जहाँ पे 115, अब यहाँ पे अपन कट ऑफ़ लगभग 115 से 116 नंबर में मानते हैं। ओबीसी की जो एल वन की जो कट ऑफ़ है, एल वन में ओबीसी की जो कट ऑफ़ है 117 से लेकर 119 के लगभग अपन कट ऑफ़ मानते हैं। यानी इसमें अगर लगभग जैसे 118, 119 है ओबीसी में उनका सिलेक्शन होने का चांस है। और अगर अगर पद बढ़ते हैं तो वैसी स्थिति में कट ऑफ़ और भी डाउन जा सकती थी। एस सी की जो कट ऑफ़ है हमने 110 के लगभग मानी थी, अब अपन 110 से 12, क्योंकि पद जो है थोड़े से कम है इसमें एल वन में जैसे अपन ने माना था लगभग। और एस टी है उसकी कट ऑफ़ अपन मानते हैं 106 से 7 नंबर, यानी लगभग ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है। ठीक है, अब बात करते हैं एल वन की जो मोटी मोटी बात है वो मैंने कर ली है। इसके अलावा अपन बात करते हैं एल टू में, विशेषकर अपन बात करते हैं एस एस और हिंदी की। देखिए सामाजिक और हिंदी दोनों की मैं कट ऑफ़ की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे सामाजिक में है जनरल की कट ऑफ़ अपन मान रहे हैं एक सौ, एक सौ तेईस चौबीस के लगभग, वही कट ऑफ़ है इसमें। और ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ़ है 117 118 के लगभग, यानी 117 पे मैं से अब मानता हूँ। ओबीसी की जो कट ऑफ़ है वो अपन मान के चलते हैं एक सौ उन्नीस से लेकर 121 नंबर तक, मेरा जहाँ तक अंदाज़ है। और एस सी की जो कट ऑफ़ है वो 115 और एस टी की जो कट ऑफ़ है वो है 113 नंबर। और इन दोनों की अगर हिंदी की भी मैं बात करूँ तो लगभग दोनों की सेम ही मानिए आप, कोई ज़्यादा डिफरेंस रहने वाला नहीं है। अब बात करते हैं इसके बाद में इंग्लिश की कट ऑफ़ की। इंग्लिश की कट ऑफ़ की बात है तो यहाँ पे अपन देखते हैं कि इंग्लिश की जो कट ऑफ़ है 113 नंबर बिल्कुल सही है यहाँ पे। और ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ़ है अपन मान सकते हैं 112-13 नंबर इसमें जनरल में। और ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ़ है 105 पर मेरे हिसाब से बिल्कुल सेफ है, 105 106 नंबर। और ओबीसी की जो कट ऑफ़ है वो है 108 9 नंबर। अब अपन मानते हैं 107 के लगभग, 107, 106, 107 के लगभग अपन मान सकते हैं 106 7 के लगभग वालों का भी सिलेक्शन जो निम्नतम लेवल है उसमें हो सकता है। ठीक है, और एस सी की जो कट ऑफ़ है हम मान रहे हैं 105 नंबर पर बिल्कुल सेफ। और एस टी की जो कट ऑफ़ है वो है इन पदों के आधार पर, जैसे अपन ने पहले बात की थी, देखिए यहाँ पे पहले से लिखे हुए 4000, तो कुछ पद अपन कह सकते हैं हैंडीक्राफ्ट वगैरह है, अदर में अगर डिवाइड हो जाते हैं तो फिर भी 4000 पद के आधार पर अपन का कट ऑफ मानते हैं 105 के लगभग। और एस टी की जो कट ऑफ है वो 101 नंबर।
इसके बाद में अपन बात करते हैं साइंस मैथ की। साइंस मैथ के जो पद है मैंने माने थे पहले, इससे पहले लगभग साढ़े तीन हज़ार, और अब जो पद है वो है तीन हज़ार तीन सौ पद है। और इस पदों के आधार पे अपन बात करते हैं जनरल की जो कट ऑफ है, थोड़ा सा साइंस मैथ वालों की कट ऑफ हाई रही थी और अपन बात करें तो साढ़े तीन हज़ार पद है और उसका क्लासिफिकेशन होता है तो कोई नाम मात्र के पद बचते हैं। तो फिर भी अपन देखते हैं कि जनरल की जो कट ऑफ है वो अपन मानते हैं एक सौ, इसमें एक सौ उनतीस तीस नंबर, एक सौ अट्ठाईस नंबर तक मान ले, या मान लीजिए अपन एक सौ उनतीस नंबर तक जनरल की कट ऑफ मान सकते हैं। और जो है ई डब्ल्यू एस है उसकी कट ऑफ अपन ने मानी है एक सौ तेईस नंबर, बिल्कुल वो सही है। ओ बी सी की जो कट ऑफ है वो अपन मान के चलते हैं एक सौ सत्ताईस अट्ठाईस नंबर, ठीक है। मान लीजिए एक सौ पच्चीस से लेकर एक सौ अट्ठाईस तक उसके क्राइटेरिया में आ रहे हैं, एक सौ छब्बीस नंबर। और एस सी की जो कट ऑफ है वो है एक सौ बाईस नंबर और एस टी की जो कट ऑफ है वो है एक सौ बीस नंबर। तो पहले जो अपने कट ऑफ मानी थी उसी के लगभग वही कट ऑफ हम मान के चल रहे हैं, क्योंकि जो पद है वो भी जैसे अपन सबने माने थे उसी के अकॉर्डिंग हमें पद मिले हैं। तो जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आने वाले वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही मनोविज्ञान की जो क्लासें हैं वो भी आपको इस प्लेटफॉर्म पर मिल सकेगी। आपको इसमें काफ़ी वीडियो डाली हुई हैं मनोविज्ञान की क्लासें। तो जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।